जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, बहुत जल्द होली का त्यौहार आने वाला है। होली का त्यौहार पूरे भारतवर्ष में बहुत ही हर्ष और उल्लास के साथ मनाया जाता है। ये फाल्गुन मास की पूर्णिमा तिथि को मनाया जाता है। इससे एक दिन बाद रंग वाली होली खेली जाती है। आपको बता दें कि होली के आठ दिन पहले होलाष्टक लग जाते हैं। ये फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि से लेकर होलिका दहन तक, यानी फाल्गुन माह की पूर्णिमा तिथि के दिन तक होलाष्टक लग जाते हैं और होलाष्टक की अवधि को शुभ नहीं माना जाता है। इस दौरान कोई भी शुभ और मांगलिक कार्य नहीं किए जाते हैं। होलाष्टक का हिंदू धर्म में बहुत अधिक महत्व है, क्योंकि इस काल के दौरान सभी प्रकार के शुभ कार्यों में रोक लग जाती है। ऐसा माना जाता है कि इस काल में किया गया कार्य अशुभ फल देता है। तो दोस्तों, इस काल में हर प्रकार के शुभ कार्य वर्जित होते हैं। इस दौरान विवाह, गृह प्रवेश, भवन निर्माण या किसी काम की शुरुआत या नए वस्त्र की खरीदारी आदि कार्यों में भी रोक लग जाती है। ऐसी मान्यता है कि होलाष्टक के दौरान शुभ कार्य करने पर अपशगुन होता है, अतः इस दौरान भूल कर भी कोई शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। आपको बता दें कि इस साल होलाष्टक की शुरुआत 17 मार्च 2024 दिन रविवार से हो रही है और होलाष्टक की समाप्ति 24 मार्च 2024 दिन रविवार को हो जाएगी। इसी दिन होलिका दहन होगा और इसके अगले दिन यानी 25 मार्च 2024 को रंग वाली होली खेली जाएगी। दोस्तों, होलाष्टक के आते ही होली के त्यौहार का आगाज हो जाता है। होलाष्टक से पहले दिन यानी फाल्गुन मास की अष्टमी को होलिका दहन वाले स्थान पर गंगा जल छिड़क कर वहां पर सूखे उपले, सूखी घास और होलिका दहन के लिए दो डंडे गाड़े जाते हैं, जिनमें से एक को होलिका और दूसरे को प्रहलाद माना जाता है। सामान्यतः होलिका चौराहे पर जलाई जाती है। होलाष्टक के दिन से होलिका दहन तक प्रतिदिन इसमें कुछ न कुछ लकड़ियां बढ़ाई जाती हैं। ऐसा माना जाता है कि जिस भी क्षेत्र में होलिका दहन के डंडे स्थापित हो जाते हैं, उस क्षेत्र में होलिका दहन तक शुभ काम करना निषेध हो जाता है, अन्यथा अमंगल परिणाम ही मिलता है। होलाष्टक के दौरान किए गए कार्य फलदायी नहीं होते हैं, क्योंकि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अष्टमी को चंद्रमा, नवमी को सूर्य, दसवीं को शनि, एकादशी को शुक्र, द्वादशी को गुरु, त्रयोदशी को बुध, चतुर्दशी को मंगल तथा पूर्णिमा को राहु ग्रह अपने उग्र रूप में होते हैं।
जो कि चैत्र मास की प्रतिपदा तिथि के साथ इन ग्रहों की नकारात्मक शक्तियां क्षीण हो जाती हैं। तत्पश्चात होली पर रंग गुलाल आदि खेलकर लोग प्रसन्नता जाहिर करते हैं। चलिए जान लेते हैं कि होलाष्टक में किन कामों को करना वर्जित माना गया है। दोस्तों, होलाष्टक के दौरान कोई भी शुभ कार्य नहीं करने चाहिए, जैसे शादी ब्याह, मुंडन, गृह प्रवेश, पूजा अनुष्ठान नहीं करने चाहिए। अगर आप इन दिनों कुछ भी मांगलिक काम करते हैं तो उसका फल आपको अशुभ ही मिलेगा। इस दौरान किसी तरह की प्रॉपर्टी की खरीदारी से लेकर भवन निर्माण का कार्य भी नहीं करना चाहिए। नए बिजनेस की शुरुआत या नई दुकान का उद्घाटन करने से भी बचना चाहिए। माना जाता है कि होलाष्टक में सोना चांदी खरीदने से भी परहेज करना चाहिए, बल्कि नए कपड़ों को भी लेने से बचना चाहिए। इसके साथ ही अगर आप होलाष्टक में भगवान शिव का या भगवान विष्णु का ध्यान करते हैं तो ये शुभ और मंगलकारी माना गया है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।